हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग PAPER-3 Explanation Question को कवर करेंगे। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा पेपर थर्ड टोटल 100 मार्क्स का होता है और 100 मार्क्स में से 32 मार्क्स का क्वेश्चन केवल और केवल Explanation से आता है। इसीलिए आप सभी स्टूडेंट्स Explanation को थोड़ा ज़्यादा टारगेट कीजिएगा, क्योंकि Explanation वाले पोर्शन में अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स पीछे रह जाते हैं। अगर आप Explanation में एवरेज मार्क्स भी ले आओगे फिर आपको काफ़ी अच्छा मार्क्स ओवरऑल आ जाएगा। आज के इस वीडियो में Explanation के लिए मैं आपको स्ट्रैटेजी शेयर करने जा रहा हूं, आप इसको फॉलो कीजिएगा, जो जो बता रहा हूं इसको फॉलो कीजिएगा, डेफिनेटली आप काफ़ी अच्छा करोगे, हर एक क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा फाइनल पेपर में। चलिए सबसे पहले मैं आपको पैटर्न बतला देता हूं। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आएंगे। पहला नंबर सवाल ही Explanation का आएगा, इस प्रकार से पहला नंबर क्वेश्चन रहेगा, explain with reference to the context comma the following. Total चार सवाल दिए रहेंगे, ए बी सी और डी, और इन चारों जगह अल्टरनेटिव ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा और करके। जैसे देख लीजिए, जैसे ये ए नंबर का क्वेश्चन है तो इसमें और करके यानी अल्टरनेटिव दूसरा ऑप्शन दिया गया है, या तो आप ऊपर वाले का आंसर दो या फिर नीचे वाले का दो, दोनों में से कोई एक का ही आंसर देना होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। और इस प्रकार से आपको चारों Explanation के क्वेश्चन में देखने को मिल जाएंगे। तो टोटल चार सवाल के ही जवाब देने होंगे और एक सवाल रहेगा आठ मार्क्स का, तो बत्तीस मार्क्स ये आपका चारों सवाल कवर करेगा। पहले नंबर सवाल के अंदर ही ए बी सी डी करके आएगा। एक बार मैं आपको एक्चुअल दिखला देता हूँ कि क्वेश्चन किस प्रकार से आता है। और ये 2023 का क्वेश्चन पेपर है, प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन पेपर है। जैसे देख लीजिए, पहला सवाल हो गया, ए नंबर में ए बी सी डी करके ए पहले दिया हुआ है। यहाँ पे देख रहे हो ना, दो सवाल है, एक ये वाला हो गया और ये एक ये हो गया। इन दोनों में से कोई एक आप चूज करोगे और उसका आंसर लिखोगे। फिर आइए दूसरे सवाल की ओर। यहाँ पे देखिए बी नंबर सवाल, यहाँ पे ऊपर में भी सवाल दिया गया है और, और करके अल्टरनेटिव ऑप्शन, एक्स्ट्रा ऑप्शन भी आपको दिया गया है। यहाँ पे भी दोनों में से कोई एक का ही आंसर देना होगा। गलती मत कीजिएगा कि दोनों में से आप एक, अ, दोनों का आंसर दे दो, बिल्कुल नहीं। जैसे ये सी नंबर है तो ऐसा मत करना कि इसका भी दे दो और इसका भी दे दो, ऐसा नहीं करना है, कोई एक देना है। और करके ऊपर भी और नीचे भी दिया गया है ना क्वेश्चन, तो इनमें से कोई एक आपको सेलेक्ट करना होगा और उसी का आंसर लिखोगे। और ये जनरली दोनों एक ही चैप्टर से होंगे। जैसे ए नंबर में दो सवाल रहेगा तो वो भी लगभग सेम चैप्टर से रहेंगे, तो ये रेशियो रहता है। बाद बाकी यही पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा पैटर्न आपको बतला दूं, आप जब सिलेबस देखोगे पेपर थर्ड का तो आप पाओगे कि केवल सिलेबस में चार चैप्टर ही मेंशन है।
एक है Macbeth, दूसरा है Twelfth Night, तीसरा है एडवर्ड सेकेंड एंड लास्ट है She Stoops to Conquer. आपको केवल और केवल यही चार चैप्टर पढ़ना है और इन्हीं चारों चैप्टर से एक एक करके Explanation के सवाल आएंगे। एक Explanation का सवाल Macbeth से आएगा, एक Explanation का सवाल Twelfth Night से आएगा, एक Explanation का सवाल एडवर्ड सेकेंड से आएगा और एक Explanation का सवाल She Stoops to Conquer से आएगा। तो टोटल चार चैप्टर हो गए, चार क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन आठ मार्क्स का होगा तो चार क्वेश्चन बत्तीस मार्क्स का होगा। तो यही पैटर्न रहने वाला है PAPER-3 का। बाद बाकी अब मैं आपको बतलाता हूँ कि पढ़ना क्या है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको आठ से दस वीडियो का लिंक दे रहा हूँ। आप क्या करोगे, उस लिंक से हर एक वीडियो को देखोगे। मैं सेपरेट हर एक चीज़ के ऊपर वीडियो बनाया हूँ, बार-बार वीडियो बनाना नहीं चाह रहा हूँ, इसीलिए कह रहा हूँ आप वन बाय वन लिंक पे टच करके वीडियोस को देखिएगा। एक वीडियोस में अच्छा से स्ट्रैटेजी डिस्कस किया हूँ, दूसरे वीडियोस में उसका पैटर्न डिस्कस किया हूँ, फिर अगले वीडियो में डिस्कस किया हूँ कि कौन नंबर का सवाल किस चैप्टर से आएगा। इसी प्रकार से एक वीडियो में डिस्कस किया हूँ कि कैसे पहचानेंगे कि कौन क्वेश्चन किस चैप्टर से है। इसी प्रकार से एक वीडियो में डिस्कस किया हूँ कि अगर हम पहचान जाते हैं कि ये क्वेश्चन इस चैप्टर से है, फिर उसका आंसर कैसे लिखेंगे। कहने का अर्थ, PAPER-3 Explanation के लिए कंप्लीट वीडियो मैं बना चुका हूँ और वो वीडियो पेड है, लेकिन मैं आपके लिए वो वीडियो अब यूट्यूब पे पब्लिक करने जा रहा हूँ। आप उन सभी वीडियो को वन बाय वन देख लीजिए। कुछ वीडियोस ज़्यादा पुराना भी होगा लेकिन कंटेंट ऑथेंटिक है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिए। जैसा जैसा कहा हूँ वैसे वैसे करते चलिएगा। एक खुद का पाँच से छः पेज का नोट्स बना लीजिएगा मेरे वीडियोस को देखते हुए, कहीं से कोई इशू नहीं आएगा। PAPER-3 में कोई इशू होगा ही नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे फिक्स पैटर्न है कि पहला सवाल Macbeth से रहेगा, दूसरा सवाल Twelfth Night से रहेगा, इसी प्रकार से जो सीक्वेंस है वो रहेगा। और वो सारा कुछ क्लियरली मैं बतलाया हूँ। कीवर्ड्स जो मैं हर साल बतलाता हूँ, कीवर्ड से सवाल आ ही जाते हैं, इसलिए कीवर्ड्स को भी बढ़िया से कर लीजिएगा। बाद बाकी जैसे ही आप पकड़ लो कि ये क्वेश्चन इस चैप्टर से है, फिर आंसर देना तो काफ़ी आसान हो जाता है। स्टार्टिंग का आप Explanation का एक सिंपल फ्रेम होता है वो डालो, जैसे कि these lines have been taken from the famous play written by who is known as a great. तो इस प्रकार से जो चीज़ें हैं उसको आप लिखोगे और उसके बाद एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन Macbeth का है तो स्टार्टिंग का Explanation का फ्रेम डाल देते हो, उसके बाद केवल Macbeth का समरी आप कहीं से भी एक से डेढ़ पेज लिख दोगे ना, तो आठ मार्क्स का सवाल है, पाँच से छः मार्क्स आसानी से मिल जाएंगे। आठ में आठ किसी को नहीं मिलने वाला है, आपको भी नहीं मिलेगा। पाँच से छः मार्क्स आसानी से मिल जाएगा जो मैं बतलाया हूँ, और एक्स्ट्रा आपको एफर्ट भी नहीं डालना होगा। तो जो मैं बतलाया हूँ उसको फॉलो कीजिए। बाद बाकी जो मैं लॉन्ग क्वेश्चन के लिए कंटेंट दिया हूँ उस कंटेंट को बढ़िया से पढ़ते रहिएगा, क्योंकि वही कंटेंट आपको Explanation में हेल्प करेगा। जब तक आप लॉन्ग क्वेश्चन को बढ़िया से नहीं पढ़े रहेंगे, Explanation आपसे नहीं बनेगा। Explanation तभी बनेगा जब आप लॉन्ग क्वेश्चन को बढ़िया से कवर किए रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, मैं पेपर थर्ड और पेपर फोर के लिए गेस क्वेश्चन भी कराया हूँ और उस गेस क्वेश्चन में जितने भी क्वेश्चन शामिल है उन सभी क्वेश्चन का आंसर वो भी सिंपल लैंग्वेज में हैंड रिटन नोट्स हमारे पास अवेलेबल है। अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। एक छोटा सा नॉमिनल फ़ी आपको पे करना होगा। इतना ही नहीं, अगर अभी तक आप तैयारी नहीं किए हो, बढ़िया से नहीं कर पाए हो, फिर भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पार्ट टू का सिलेबस काफ़ी छोटा है। आप चाहो तो 10 से 15 दिन में बढ़िया से तैयारी कर सकते हो। काफ़ी छोटा सिलेबस है, आपने देखा ही पेपर थर्ड में केवल चार चैप्टर है। इसी प्रकार से पेपर फोर में भी केवल और केवल चार सेगमेंट ही है। तो काफ़ी छो, छोटा सा सिलेबस है। 10 से 15 दिनों में आप आसानी से इसको कवर कर लोगे। मैं जब आपको तैयारी कराऊंगा तो आप आसानी से हर एक चीज़ को कवर कर लोगे। मैं अपने क्लास के माध्यम से आपको दोनों ऑनर्स पेपर का क्लास नोट्स कंटेंट शेयर करूंगा, जो कि हैंड रिटन होगा, सिंपल लैंग्वेज में होगा। क्वेश्चन बैंक शेयर कर दूंगा पिछले सात से आठ सालों का, सिलेबस का पीडीएफ शेयर कर दूंगा, दोनों पेपर का चैप्टर वाइज ढेरों वीडियो शेयर कर दूंगा, Explanation का ढेरों वीडियोस कंटेंट शेयर कर दूंगा। इतना ही नहीं, कोई इश्यू आएगी तो आप मुझे कॉल करके अपना डाउट भी शेयर करोगे और आपके नंबर को एक व्हाट्सअप ग्रुप के माध्यम से भी जोड़ूंगा। गर्ल्स का अलग ग्रुप है, बॉयज़ का अलग ग्रुप है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, घर बैठे अगले 10 से 15 दिनों में बढ़िया से तैयारी करना चाहते हो, अपने आप को एग्ज़ाम के लिए तैयार करना चाहते हो, तो इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा या फिर इवनिंग में कॉल कीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. तो दोस्तों, जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमें कॉल या फिर मैसेज जरूर कीजिएगा। बाद बाकी मैं आपको बता दूं कि आपको जब मैं कंटेंट कवर कराऊंगा, जब ऑनर्स पेपर का दोनों पेपर बढ़िया से कवर कराऊंगा, वो आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। आपको ना तो क्लास लेना होगा और ना ही किसी भी प्रकार का गेस पेपर या बुक लेना होगा, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है। बुक के पीछे जाओगे तो एक चैप्टर भी बढ़िया से नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये नॉवेल, ये प्ले है, काफ़ी लंबा लंबा चैप्टर है। इसलिए शॉर्ट में मैं आपको हर एक चीज़ करा दूंगा और वही कराऊंगा जो आपके पेपर में ऑथेंटिक आएंगे। आएंगे ही नहीं, हंड्रेड परसेंट आएंगे। अगर आप हमारे साथ पहले से जुड़ते आ रहे हो तो आपको पता होगा कि मेरा कंटेंट किस प्रकार से काम करता है। तो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमें कॉल या फिर मैसेज जरूर कीजिएगा। Thank you so much everyone.